अस्सलाम वालेकुम। आज हम फ़र्स्ट ईयर फ़िज़िक्स में चैप्टर नंबर थ्री और उसका सिक्स लेक्चर स्टडी करेंगे, जिसमें हम Newton's laws of motion को स्टडी करेंगे, ठीक है? कि how the body move, कि बॉडी कैसे मूव करती है, किन किन लॉज को फॉलो फॉलो करती है, और हम देखते हैं कि कैसे इन लॉज का ओरिजिन हुआ बेटा। सबसे पहले Abu Ali Sina was a scientist जिसने कहा कि कोई बॉडी खुद ब खुद मूव नहीं करती, ना ही कोई बॉडी खुद ब खुद रेस्ट पे आ जाती है। यानी कि बॉडी इटसेल्फ ना ही तो वो मूव करती करती रेस्ट पे आ जाती है और ना ही वो मूव कर रेस्ट पे होते हुए मूव करना शुरू कर देती है। There is some external effect, यहाँ पे कोई ना कोई एक्सटर्नल इफ़ेक्ट होता है जिसकी वजह से कि बॉडी क्या करती है, अपने स्टेट को क्या करती है, चेंज करती है। रेस्ट पे है तो मोशन में, मोशन है तो रेस्ट में बेटा, ठीक है। बू अली सीना। उसके बाद इसी को थोड़ा सा गलीलियो ने भी थोड़ा बेटा डिफाइन किया। गलीलियो एक साइंटिस्ट था बेटा, उसने भी इसको क्या करना चाहा, एक्सप्लेन करना चाहा, तो उसने थोड़ा सा हिंट दे दिया, क्लू दे दिया कि ऐसा क्या होता है जिसके ज़रिए बॉडी अपने स्टेट को क्या करती है, चेंज करती है। अब ज़रा देखो, पहले जो बॉडीज़ मूव करती थी ना बेटा, फ़र्ज़ कर लें ये हमारे पास एक सरफेस है और ये एक बॉल है और ये बॉल क्या कर रही है बेटा, मूव कर रही है। बोर्ड जब लोग इसको देखते थे मूव करते हुए, ये मूव करते करते इधर आ गई, तो इसकी वेलोसिटी, क्योंकि ये मूव कर रही थी तो लोग कहते थे कि इसके ऊपर कोई ना कोई फोर्स लगी होगी, वेलोसिटी की वजह से वेलोसिटी प्रोड्यूस हो रही है ना, बॉडी मूव कर रही है, तो ये किसी फोर्स का इफ़ेक्ट है बेटा। बात समझ आ गई कि हमें किसी इंसान का पता चल जाए जिसने इसके ऊपर फोर्स लगाई थी, तो हम उस फोर्स की वैल्यू को मालूम कर सकते हैं। समझ आ गई? अच्छा, अब देखो ज़रा, तो गलीलियो ने क्या कहा। अब एक बॉडी है, जब आपने फोर्स लगाई, यहाँ से मूव कर इधर आ गई और कुछ उसमें आपने चेंजिंग्स कर ली इस बॉडी में, इस बॉल में। मैं बताता हूँ क्या चेंजिंग कर ली कि आपने उतनी ही फोर्स लगाई लेकिन बॉल आ गई इधर, उसने पहले से ज़्यादा डिस्टेंस कवर किया बेटा। समझ आ गई? तो अब ज़रा देखना इसमें फ़र्क क्या है कि आपने या तो इस सरफेस को स्मूथ कर दिया, इस सरफेस को क्या कर दिया बेटा, इसको स्मूथ कर दिया। स्मूथ करने का मतलब है इसकी फ्रिक्शन को रिड्यूस कर दिया बेटा। बात समझ आ गई? रिड्यूसिंग फ्रिक्शन।
अच्छा, फ्रिक्शन को क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया। अब या आपने इस बॉल को ऑयल लगा दिया बेटा, ऑयल से क्या होता है, ये लुब्रिकेंट हो गया है और ये इजी टू मूव हो गया बेटा, ठीक है, ये मूव ज़्यादा इसने डिस्टेंस कवर कर लिया, ठीक है बेटा। तो अब यानी कि गलीलियो कहता है कि ये जो चेंजिंग्स आई हैं ये किस वजह से हैं बेटा, कुछ एक्सटर्नल इफेक्ट, क्या बेटा, एक्सटर्नल इफेक्ट्स के रिड्यूस होने से क्या हुआ, ये इस, इस बॉडी ने, बॉडी वही है लेकिन उसने डिस्टेंस क्या कर लिया है, पहले से ज़्यादा कवर किया है, डिस्टेंस फोर्स उतनी लगी है, ठीक है बेटा। तो यहाँ से हमें कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है फर्स्ट लॉ ऑफ, ऑफ मोशन से, मोशन के रेलिवेंट, कि बेटा न्यूटन ने फिर ये बातों को देखा, इसकी बातों को देखा, इसकी बातों को देखा, तो न्यूटन ने फर्स्ट लॉ प्रोड्यूस किया। तीन लॉ बेटा प्रोड्यूस किए हैं न्यूटन ने। ये कब प्रोड्यूस किए हैं बेटा, 1687 में। इसने अपनी बुक लिखी थी प्रिंसिपिया, बेटा बात समझ आ गई। उसमें ये तीन लॉज लिखे थे, वैसे चार लॉ थे, एक लॉ ऑफ ग्रेविटेशन था, लेकिन मोशन के ये तीन लॉज थे बेटा, ठीक है। अच्छा, <clears throat> अब वो क्या कहता है कि भाई अगर एक बॉडी रेस्ट पर है तो वो रेस्ट पर ही रहेगी, ठीक है, जब तक ये रेस्ट पे है, ये इसके ऊपर, अ, अनबैलेंस फोर्स अप्लाई नहीं होती, ये रेस्ट पर ही रहेगी। अगर कोई बॉडी मूव कर रही है विद यूनिफॉर्म वेलोसिटी, वर्ड का यूज़ करें बेटा यहाँ पे हम यूनिफॉर्म वेलोसिटी, हम ये नहीं कह सकते कि बॉडी सिर्फ मूव कर रही है या किसी वेलोसिटी से मूव कर रही है, ये बात इनफ नहीं है। हम वर्ड यहाँ पे क्या यूज़ करना पड़ेगा, यूनिफॉर्म वेलोसिटी। क्या ये वर्ड यूज़ करना पड़ेगा बेटा, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से बॉडी जब मूव कर रही है या रेस्ट पर है तो वो अपनी स्टेट को कंटिन्यू रखेगी। क्या रखेगी बेटा, कंटिन्यू रखेगी until an unbalance force applied on it, कि उसको फोर्स, उस बॉडी के ऊपर कोई अनबैलेंस फोर्स एक्ट ना हो। अनबैलेंस फोर्स का मतलब क्या है, ज़रा देखिए। ये आप टग वायर खेल रहे हैं, क्या कर रहे हैं बेटा, टग वायर खेल रहे हैं, इधर से भी आप खींच रहे हैं और इधर से आपके दोस्त खींच रहे हैं बेटा, समझ आ गई। अब जब ये एफ वन फोर्स और ये एफ टू फोर्स आपस में इक्वल रहेंगी तो ये ना ये बॉडी इधर जाएगी ना ये बॉडी इधर आएगी। ये है बैलेंस फोर्स। नेट फोर्स कितनी है, ज़ीरो। नेट फोर्स कितनी है बेटा, इसको उठा के या इसको उठा के तो ले जाओ, ये बन जाएगा F two minus F one is equal to zero. ऐसे है या नहीं है? यानी आपने दोनों फोर्सेस को सम किया, आंसर क्या आ गया, ज़ीरो। नेट फोर्स कितनी है, ज़ीरो। अब कहते हैं कि भाई अगर हम ये कह दें कि आपकी जो एफ वन फोर्स है वो क्या है, एफ टू फोर्स है, क्या है, ग्रेटर है, तो बॉडी इस तरफ मूव करना शुरू कर देगी। तो ये थी बैलेंस कंडीशन। कौन सी कंडीशन थी बेटा, अब अगर ये कंडीशन बन गई है तो एफ टू को उठा के इधर ले आओ, तो F one minus F two not equal to zero but greater than zero answer आएगा। नेट फोर्स ज़ीरो नहीं होगी। तो हम यहाँ लिख देंगे कि इस कंडीशन के मुताबिक F one plus F two यानी कि इस तरह से not equal to zero, net force equal to zero नहीं होगी, तो ये फिर अनबैलेंस्ड कंडीशन होगी। तो ये जो बॉडी है इस तरफ मूव करना शुरू कर देगी। बात समझ आ गई? तो बैलेंस और अनबैलेंस फोर्स का समझ आ गया। तो अब वो ये कहता है कि बॉडी अपनी स्टेट को कंटिन्यू रखेगी, बेशक वो रेस्ट है, बेशक वो बॉडी मूव कर रही है with uniform velocity until unbalanced force act on it. जब तक उसके ऊपर कोई अनबैलेंस्ड फोर्स एक्ट नहीं होती तब तक वो अपनी बॉडी अपनी स्टेट को क्या रखेगी बेटा, कंटिन्यू रखेगी। समझ आ गई? तो अब हम इसकी स्टेटमेंट लिखें। अगर फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन की अगर बात करें, ये फर्स्ट लॉ, अब इसकी स्टेटमेंट लिखते हैं, a body continues its state of rest or motion। इसको हम और तरीके से लिखते हैं थोड़ा सा कि if body is at rest remain rest, remain at rest, कि बॉडी रेस्ट पे है तो वो रेस्ट पर ही रहेगी, और moving remain moving with uniform velocity. देखो बेटा कहता है बॉडी अगर रेस्ट पर है तो रिमेन रहेगी किस पे बेटा, रेस्ट पर, और या मूविंग बॉडी मूव कर रही है, रिमेन मूविंग, रिमेन क्या रहेगी बेटा, मूव करती रहेगी विद यूनिफॉर्म वेलोसिटी, कब तक, अनटिल, क्या बेटा, अनटिल या unless
No net force.
An unbalance force act on it.
तो अनबैलेंस फोर्स का मतलब क्या है? नेट फोर्स की बात ही है बेटा, ठीक है। तो unbalance force act on it, जब तक इसके ऊपर नेट फोर्स एक्ट नहीं होती या अनबैलेंस फोर्स एक्ट नहीं होती तब तक ये बॉडी अपनी स्टेट को क्या रखेगी, कंटिन्यू रखेगी बेटा। रेस्ट पे है तो रेस्ट पर रहेगी, मोशन में है तो मोशन में रहेगी बेटा। बात समझ आ गई? तो ये है first law of, uh, motion, Newton's first law of motion, और ये वेरी इंपॉर्टेंट है बेटा। शॉर्ट क्वेश्चंस बनते हैं यहाँ से, यहाँ शॉर्ट क्वेश्चन बनता है, ठीक है। और अब देखो ज़रा गौर से कि अब बॉडी क्यों ऐसा करती है कि वो अपनी स्टेट को कंटिन्यू रखती है, रेस्ट पे तो रेस्ट पे रहे, मोशन में तो मोशन में रहे। वो किस वजह से करती है बेटा? Due to inertia, due to inertia. अब इनर्शिया क्या है? Inertia is the property of the body. Inertia क्या है बेटा? Property of the body which opposes, जो कि अपोज करती है to change the state of rest और मोशन, कि वो बॉडी की स्टेट को चेंज होने से क्या करती है बेटा, रोकती है कि अगर आप रेस्ट पे तो आपको रेस्ट में ही रखना चाहती है वो, अगर आप मोशन में है तो मोशन में ही रखना चाहती है आपको बेटा, ठीक है। Is a property, याद रहे कि inertia is not a physical quantity, ये कोई फिजिकल क्वांटिटी नहीं है, ना ही इसका कोई यूनिट होता है। मैं बताता हूँ आपको, ये प्रॉपर्टी है, ये क्या है बेटा, प्रॉपर्टी है, ना कि कोई फिजिकल क्वांटिटी। समझ आ गई? It is the property of the body which opposes the opposes to change the state of rest or motion of the body. बेटा बात समझ आ गई? ये एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो कि बेटा बॉडी को अपोज करती है, बॉडी को मज़ाहमत करती है कि आप भाई अपनी स्टेट को चेंज ना करें। अब आप क्या करें, गाड़ी में मूव कर रहे हैं बेटा, क्या कर रहे हैं, गाड़ी में मूव कर रहे हैं, आप आराम से बैठे हैं रिलैक्स होके बैक सीट पे, पिछली सीट पे बैठे हैं, तो बेटा अब गाड़ी आगे मूव कर रही है, आप गाड़ी ने ब्रेक अप्लाई की बेटा, तो आप एकदम से डिस्टर्ब होते हैं बेटा। आप ऐसे बैठे थे आराम से, तो आप ब्रेक अप्लाई करने से आप आगे की तरफ मूव करते हैं, तो लेकिन आगे मूव करते करते ही रहते हैं क्या? नहीं, अब बॉडी आपको वापस अपनी असल हालत में लेके आने की कोशिश करती है। वो किस वजह से? Due to inertia, due to inertia. Inertia keeps the body in the same state बेटा, ठीक है, कि वो अपने आपको आप सेम स्टेट में जो प्रीवियस स्टेट है उसी में लाने की कोशिश करती रहती है, तो इसको कहते हैं inertia. Inertia is the property of the body, not the physical quantity. तो जब ये फिजिकल क्वांटिटी नहीं है तो इसका यूनिट भी कोई नहीं होगा, it has no unit, इसका कोई यूनिट नहीं होगा। और it is dimensionless, और ये एंड ये क्या है बेटा, डायमेंशनलेस होती है।
ठीक है, डायमेंशन लेस है ये। जब उसकी यूनिट ही नहीं है तो उसकी कोई डायमेंशंस भी नहीं होंगी बेटा, ठीक है। अच्छा, अब ज़रा देखो कि अभी डायमेंशन लेस है, इनर्शिया हमने देख लिया। अब देखो कि हम यहाँ पे क्या कहते थे कि वेलोसिटी को देख के फोर्स का अंदाज़ा लगा रहे हैं। क्या लगा रहे हैं बेटा? वेलोसिटी को देख के फोर्स का अंदाज़ा लगा रहे हैं। तो ये बात, ये अप्रोच हमारी सही नहीं है। क्या नहीं है बेटा? अप्रोच सही नहीं है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि भाई ये कोई बॉडी जो है क्या कर रही है, कि इसकी फोर्स का अंदाज़ा कैसे लगाया जाएगा? तो वो मैं बताता हूँ आपको किस तरह से लगाया जाता है। वो हम अगले लॉ की जो बेस है उसको स्टडी करते हैं। अब यहाँ देखो ज़रा कि बॉडी जो है रेस्ट पर है या मूव करे विद यूनिफॉर्म वेलोसिटी। तो इस केस में बेटा बॉडी की जो वेलोसिटी है वो क्या होगी, या तो ज़ीरो होगी रेस्ट पर है तो, या फिर वेलोसिटी यूनिफॉर्म वेलोसिटी है तो वो वेलोसिटी कांस्टेंट होगी बेटा। बात समझ आ गई? वेलोसिटी या तो ज़ीरो होगी या वेलोसिटी क्या होगी, कांस्टेंट। तो ज़ीरो भी कांस्टेंट है, वो बात वही है। अच्छा, अब जब वेलोसिटी कांस्टेंट है तो चेंज इन वेलोसिटी कितना होगा, तो एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, ज़ीरो। तो एक्सेलरेशन के ज़ीरो होने का मतलब है नेट फोर्स कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। और बेटा rate of change in momentum वो भी क्या हो जाएगा, क्योंकि ये फोर्स के बराबर होता है। समझ आ गई? तो ये सब चीज़ें क्या होंगी, ज़ीरो। जब body first law, first law को ओबे करती है तो उसके लिए कुछ रिजल्ट्स हैं बेटा, वो आपने याद रखने हैं, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। अब इस लॉ को, फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन को लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? It is also known as law of inertia. बात समझ आ गई?